a very good afternoon to all of you बच्चो मेरा नाम है भीश्म शर्मा और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं डाउटनट के इस अमेजिंग प्लाटफॉर्म पर तो आज basically एक आपके लिए guidance session भी है और साथ के साथ हम MCQ भी करेंगे हम यह भी जानेंगे आज की क्लास में की भाई सुड़ो फोर्स का application कैसे होता है बेसिकली वाटि सुड़ो फोर्स और सुड़ो वर्ड का मतलब फॉल्स होता है तो फॉल्स फोर्स की जरुवती की बड़ी में ठीक है और उसके साथ हलो बटाश तो आज यार देखो दो देखा है आपको अभी तक यहीं नहीं पता है कि फिजिक्स पढ़नी कैसे तो पहले तो यहीं चीज़ेंगे कि हाउ टू स्टडी फिजिक्स लाइक प्रो ठीक है और उसको प्राक्टिस कैसे करें लाइक प्रो ठीक और उसकी बाद सुड़ो फोर्स और उससे रिलेटेट क् उसको फिर से देखना है क्योंकि वह एक अच्छा सवाल है बहुत इंटरस्टिन सवाल है और उसको जल्दी-जल्दी में गलत देखा था तो फिर जल्दी-जल्दी में गलत देखेंगे तो जल्दी-जल्दी में फिर उसको गलत ही solve करेंगे तो उसको सई से देखेंगे और और हेलो बेटा मोहीनी है ना और हाई so today we are going to see that how to study physics and जो बच्चे अभी आ चुके हैं all those students जो बेटा आ चुके हैं आप लोग online जल्ली से फटाफट से comment डाल दीजे youtube पे जो बच्चे हैं वो भी comment डाल दें we are going to see how to study physics को कि यही नहीं पता हम सबको यहीं नहीं पता कि physics को पढ़ना कैसे है पढ़ना कैसे है doubt आ जाते हैं तो क्या करना है doubt और अगर अपने दोस्तों के साथ पढ़ रहे हैं तो कैसे पढ़ना है self study करनी है तो कैसे करनी है और even class में पढ़ रहे हैं physics तो कैसे करना है तो physics को पढ़ना सीखते हैं मैं कुछ आपको tips बताऊंगा कुछ आपको steps बताऊंगा जो की हमारे लिए जरूरी है और physics में अगर हम कर लेते हैं तो वही सारी चीज़ें बाकी subjects में भी लगाओंगे तो होगा ठीक है तो how to study का तो मतलब नी बता वो तो आप हर किसी का अपना style है पढ़ने का किस तरीकी से पढ़ना है किस तरीकी की आदत है है habit है पर physics को किस तरीकी से पढ़ना है there should be a मतब एक law मेरे को अगर पूछा जाए तो एक law बना देना चाहिए जैसे न्यूटन के law है जले तो जो जो बच्चा आठ चुका है बेटा फटाफट से कमेंट कीजिए एंड ये भी बता दूं आप सभी लोगों को की सफलता बैच स्टार्ट हो चुका है डाउटनट का फ्लैक्शिप प्लैक्शिप बैच फ्लैक्शिप का मतलब है कि वहिए वन आप दे मोस्स पहनत करेगा जिन बच्चों के साथ और जिनका रिजल्ट टॉप टॉप क्लास स्टूरेंट्स में लाने की पूरी कोशिश करेगा सो इस पूरे के पूरे बैच को पूरे पूरे सवल्दा बैच का जो क्लासस है जो आपकी लगेंगी जो आपको किंटन्ट दिया जाएगा जो आपको सवाल किये जाएग हे वो सारी चीज वेल रिशर्च दे ठीक है जो टॉप फेकल्टी पूल से आईटियंस, नाईटियंस, विट्सियंस, सारे टीचर्स में मिलके आप लोगों के लिए सफलता बैच क्रेट किया है, तयार किया है, इसमें आपको दो टीचर्स मिलेंगे, and more of the, more of that कि आपको एक term 1 का revision कराया जाएगा within the period of 15 to 18 days और term 2 का slayvus पूरा कराया जाएगा with proper problem practice, with proper everything जो भी आपको required है, physics में, chemistry में, maths में, अगर आपके बाइओ है तो बाइओ में, ठीक है, और जैसे लिए आपका 11th class खतम होगा, we are going to start with the 12th class, तो इस पूरे के पूरे कोर्स के अंदर ये तीनों चीजे हैं, आप कस्रमाइज कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पता, पसंद की भई रिविजन करना है, हम खुद कर लेंगे, या जो भी है, तो आप इसको अटवा सकते हैं, प्राइस में उसी के अकॉर्डिंग घटावती हो जाएगे, Similarly, 12th का full course भी आपको मिलेगा, if you are not sure about this thing, तो आप इसको भी हटवा सकते हैं, but the point is, slaven should be completed on the given date with a guarantee and साथ के साथ, जो cost price है, इस पूरे के पूरे, तीनों को include करके, वो तीनों को include करके, जो cost price है इस पूरे के पूरे के पूरे course का, वो भी अगर मैं बात कहूं आपके इस coming time जो आने वाला है कुछ six months और उसके बाद 12 का जो पूरा time लेने वाला है यानि लगबग देर साल का जो course की fees है वो आपकी बहुत ही कम है even जो आप पूरे अपने school में देते हैं पूरे साल के लिए उससे भी बहुत कम है आप अपने coaching या tuition center में देते हैं उससे तो बहुत-बहुत कम है और quality उससे बहुत-बहुत जादा हाई है तो if you are interested in this particular batch of subalda batch तो आप इस पे call कर सकते हैं एक पोल जन्रेट कर रहा हूं पोल पे आप mark कीजिए यस and साथ के साथ comment कर दीजिए कि आप व्याइप कोर्स में इंट्रेस्टेड है इससे होगा क्या डाउटनट की टीम counselor टीम आपको call करेगी and आपको जो भी सवाल पूछने related to this batch आप पूछ सकते हैं ठीक है इस batch में क्या क्या हो चुका है क्या क्या कराएंगे कब क्या होगा कौन से teacher कराएंगे किस तरीके से आगे भढ़ेंगे syllabus को लेके practice कैसे होगी a to z जो भी सवाल है आप पूछ सकते हैं counselor से तो counselor का फोन आपके कब आएगा जब आप type करेंगे VIP course में interested है पहली चीज और दूसरी चीज कि अगर आप लोग बोलते हैं कि भाई यू आर कमिंग फॉम भीश्म जर्ड क्लास यू विल गेट है extra discount as well तो भीश्म शर्मा मेरा नाम है तो अगर आप लोग चाहते हैं ठीक है तो आप लोगों को डिस्काउंट मिलेगा तो यार और क्या चाहिए तुमें जीवन में जल्दी से स्टार्ट कर दीजिए और जो जो बच्चे आच चुके हैं वो एक बार कमेंट डाल दे नाउ हां तो आप लोगों को एक लिंक भी प्रॉइड कर दिया तो बेटा फटावपर से जो जो आ चुका एक पर ओंलाइन हो चुका है फटावट से अपने नाम की साथ जरा मेरे को थम्स अब डाल दो बटावट से जल्दी जल्दी अंड पोल क्लेट हो चुका है यस तो चलिए चुरू करेंगे हाउ टू स्टडी फिदिक्स से जो पच्चे आ जाएंगे तब देख लेंगे मैं चाहता हूं कि जब जाद से जाद बच्चों को जी चीज़ पर चले तो कम से कम टाइम में जिसे कम से कम प्राक्टिस में मैक्सिमम अंडर्स्टेंडिंग कैसे क्रेट करनी तो थो प्रेट जी कि ये एक main point है ये एक important point है जो हमें सीखना है ठीक है तो start करें बड़ा ठीक है जो जो बच्चे आ चुके हैं एक बार फटा-फट से comment डाल दें and हमारे कुछ question ये previous class के question है इनको देखेंगे and we will start the quiz इसके बाद ठीक है clear है तो चले start करते हैं ये सवाल दिया हुआ था हमें कल की quiz में ये सवाल मैंने आप से पूछा था और क्या था सवाल की a person is standing in an elevator elevator यानि lift ठीक है तो in which situation he finds his weight less than the actual weight less than the actual weight किस situation में उसे लगेगा कि उसका actually weight जो है वो कम है मदब actual weight से जो lift के अंदर है वो weight कम है ठीक है तो वो देखते हैं ठीक है चले start करें तो year before this चीज जान लेते हैं और जो बच्चा लेट है बदलब मेरे को नहीं बता आप क्या करना है तो में कैसे करना है ठीक है लेट मत हुआ करो that's the main thing चले जानते है pseudo force का क्या scene है ठीक है और क्या होते हैं frames of reference ठीक है अभी how to study physics का एक ही चीज मैं आपको बता देता हूं कि यार जब मैं हहां पढ़ा रहा हूं तो you have to concentrate over the board साथ के साथ मेरी आवाज and साथ के साथ my body language ठीक है और जो particularly किसी भी step में doubt आए उसे instantly पूछ लो ठीक pseudo force क्या होता है pseudo force का मतलब है basically false force तो इसका जो जनम क्यों हुआ सर यह पिस है नहीं force यह force exist नहीं करता है यह exist नहीं करता है exist करता है inertia exist करता है inertia अब inertia एक force तो है नहीं माल लो मैं यहां खड़ा हुआ हूँ और बस अचानक से चल पड़े मैं बस के अंदर हूँ तो मेरे को rest पर नहीं किया दते हैं और बस का जो floor है वो आगे भाग रहा है तो मुझे पीछे की तरफ धक्का लगेगा मैं कहूंगा inertia था लेकिन कुछ लोग कहते हैं pseudoforce था ठीक है तो ऐसा कैसे हुआ जो लोग कहते हैं pseudoforce था वो क्यासे कह पा रहे हैं pseudoforce इसा false force ठीक है similarly जब हम circle में घूमते हैं तो गाड़ी से तो क्या होता है गाड़ी के outer वाले जो portion है उस पे हमें धक्का लगता है मैं कहूंग inertia लगा लेकिन कुछ लोग बोलेंगे centrifugal force लगा लेकिन centrifugal force तो exist ही नहीं करता है यानि centrifugal force भी एक pseudo force है centrifugal जहां पे word पल दियाना समझ जाना कि वहां पे वो वो विलकुल एकदम ही hypothetical बात चल रही है there is no force called centrifugal force there is only and only one force in the curved motion क्या है वो centripetal force जो की center की तरफ लगता है तो यार अब यह जो pseudo force का खेल है यह देखते है pseudo force का खेल क्या है तो उसको जानने से पहले आपको यह जानना पड़ेगा कि एक frame होता है हमारा बेटा inertial frame of reference है ना inertial frame of reference भाई देखो ऐसा है जो guidance है तुम्हें ना regarding exam regarding anything regarding syllabus regarding chapter regarding solving the physics यह हर class में मिलेगी बट point है कि यह नहीं सोचने कि यह होगा और दूसरा point है कि class में time पे आना है बारा बज़े तो जो लोग बच्चेस की recording देख रहे हैं उनको भी बोल दूब बटर try to come up early at 12 pm अवरी डे ठीक है Monday to Saturday याने कि इनर्शियल इनर्शियल frame of reference क्या होता है अथर में पहली बात हो frame of reference क्या होता है frame of reference का मतलब है एक ऐसा नजरिया जिदर से observer observe करता है किसी भी phenomenon को कुछ हो रहा है कुछ भी हो रहा है train जा रही है train चल रही है उतर रही है ball उपर जा रही है ball नीचे आ रही है box इदर उदर move कर रहे हैं अगर हम उसे inertial frame of reference देख रहे हैं तो Newton के laws हम easily लगा सकते हैं ठीक है जैसे कि क्योंकि Newton ने खुद inertial frame of reference से सारी चीज़े observe की ती inertial frame of reference का सर मतलब क्या होता है वह frame या तो जो रुका हुआ हो ठीक है frame at rest और अगर वह frame चल रहा है तो frame वह चलना चाहिए इन uniform motion ठीक है तभी तो इनर्शिया बना रहेगा तभी तो देख इसका नाम क्या है inertial frame of reference frame at rest या वह frame in uniform motion uniform motion मतलब क्या velocity होगी constant direction होगी constant को कि velocity constant होगी और acceleration zero होगी और इसके साथ अगर मैं बात करो एक और होता है सर नौन इनर्शियल क्या होता है नौन इनर्शियल नौन इनर्शियल क्या कहेंगे तो इसका एकदम उल्टा होगा ठीक है नौन इनर्शियल frame is something which is accelerating जिसके अंदर velocity constant नहीं है ठीक है तो नौन इनर्शियल frame की frame frame मतलब जबी भी framework बोलू सोचलो observer की बात चलिए कि observer कहा बैटके देख रहा है कहां से वह analyze कर रहा है कहां से खड़े होके वह Newton laws लगा रहा है ठीक है अभी इसको lift वाले सवाल में भी देखेंगे तो frame with acceleration यह तो चमका ही है frame with acceleration और उसके साथ साथ वह यह acceleration अगर रेस्ट पर हुआ यह relatively रेस्ट पर हो तो फ्रेम क्या कहलाएगा हमारा inertial frame of reference आई यहां देखें कि वही मालने ते हैं जैसे कि यह lift है ठीक है अभ दो टरीके हैं इस आदमी का वेट नापने के दोनव तरीके जानोगे ठीक है अभ दो तरीके हैं इस आदमी का वेट नापने के तो पहले तो यार एक weight machine रख देते हैं है तो इस आदमी का जब weight नापा और weight नापने के बाद basically मैं उसे kg में convert कर देता हूं तो जो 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 बच्चे आ चुके हैं फटाफट से comment करो पहले तो ठीक है जो जो बच्चे online जो बच्चे इस class को regularly follow कर रहे हैं वो भी फटाफट डाव यहाँ पर देघे नौ इंशियल फ्रेम नौन इनर्शियल फ्रेम वेट में जो इसका वेट है मतलब यहाँ पर यह लिफ्ट रेस्ट पे है ठीक लिफ्ट रेस्ट पे हैति हना ''hél Wor snack rad' तो क्या हो गया ब्याइर बोड़ है तो मतलब क्या उबदर physics अलग है कि बता तो और लुट का उभर्व, उदर अलग है? नुटन मोशन महाँ तरिके से बढ़ा हैं? बता दो. अरे यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, मध्या प्रदेश बोर्ड हो, अंपी बोर्ड हो, कोई भी मतलब आपका maha rests बोर्ड हो, महरास्ट्र बोर्ड हो, तमिल बोर्ड हो, है मेरे बोर्ड में नहीं है this is all for this is common for all ठीक है तो यह नहीं हूं अची है यहां देखो चलो तो अच्छी बात है दिमाग से निकाल दिया लिफ्ट एट रेस्ट है और जो हाउ टू सड़ी फिजिक्स है हाउ टू सड़ी फिजिक्स है जो मैं बता रहा हूं कि भीजिक्स को पढ ना कैसे है फिजिक्स को कैसे पढ ना है क्या है शही की यह जो geng машine है असल में ये नॉर्मल रियक्शन नापती है हमेशा वेइंग मशीन नॉर्मल रियक्शन नापती है तो इस आदमी ने इस वेइंग मशीन पे लगा रखा है एक नॉर्मल रियक्शन और इस आदमी की अगर मैं बात करूं तो इस आदमी पे ऊपर की तरफ एक एक अक्शन लग इसने इस पर reaction किया तो machine ने इस पर reaction कर दिया और साथ के साथ इस आदमी पर weight लग रहा है mg और क्यूंकि यह lift rest पर है और आप यहां खड़े हो आप कौन हो observer आप कैसे observer हो आप inertial observer हो क्योंकि आप ground पर खड़े हो और ground क्या है जो rest पर है relatively हमारे relatively to this lift ठीक है तो हम क्या कहेंगे कि sir यहां पर आदमी तो उपर नहीं जा रहा है इसका मतलब forces balance forces है तो यानि normal reaction equals to mg कह दूंगा मैं बिना किसी शक के बिना किसी दुविदा के और वही इसमें reading आएगी क्योंकि यह भी normal reaction नहीं आप रहा है है ना sir कौन सा chapter है कौन सा लग रहा है बताओ neutral laws of motion ठीक है गुड़ आफ्टन बेटा संध्या संध्या बेटा आपने बीच में आना छोड़ दिया था यह पता है मेरे को ठीक है चलो तो आप लोगों आपका एक्जाम वहां पर सही चल रहा होगा जम्मू कश्मील बोर्ट से राइट तो चलिए देखें आगे ठीक है तो अभी बारा बज़े तो आना है डेली और बाकी लोगों को भी कह दो ठीक है बीच में काम बहुत था जिससे के अंदर मैं भी बहुत मश्र अगर बात करूं कि अगर यह सी खोभा यह लिफ्त चल रही होती तो क्या होता इसको यह फोर्स नहीं है यहां पर यहां पर यह बैठे हुए है और इसका मास है M ठीक अब होगा क्या मैं दो लोगों के नजर से नापूंगा एक है अब्जरवर जो कि यहां बैठा हुआ है O1 और एक अब्जरवर जो यहां बैठा हुआ है O2 दोनों की नजर से नाप यहां देखो अगर मैं O1 के नजरीय से देखू OBSERVER 1 के तो वो क्या कहेगा कि सर वो यह कहेगा कि यह जो मशीन है यह नॉर्मल रेक्शन नापहेगी लाइ यह तो उपर भाग रहे यानि अगर इस lift की acceleration a है तो इस प्राणी की भी acceleration a है और इस प्राणी की acceleration a है इट मीन्स net force उपर है यानि n-mg is equals to m a यह मैंने ground के respect में किया है और मैंने अभी तक तुम्हें कोई pseudo force बताया नहीं है अभी बस मैंने इतना बताया कि जो लग रहा है वैसा दिख रहा है वैसे हम लॉज लगा रहे हैं तो हम क्या कहेंगे हम यह कहेंगे ना कि सर यह आदमी यह acceleration से उपर जा रहा है इस पर net force उपर की दरफ है इट मीन्स उपर वाला फोर्स बड़ा फोर्स है तो यहां पर जो वेट आएगा जो यह वेट ना पेगा वो क्या होगा normal reaction तो क्या होगा नए केस में normal reaction mg प्लस m e या फिर m g प्लस a कैसी भी कोई दिविदा वेट जो नहीं आएगा अब अरे इसको apparent weight भी कह देते हैं लेकिन मैंने से सूड़ए नी किया मैंने से simple जो जैसे Newton laws लगाते हैं वैसी किया है कि पहले यहां पर यह मूव नहीं कर रहा था तो मैंने का यह उपर ही नहीं जा रहा भार के आदमी के रिस्पेक्ट से जब यह उपर ही नहीं जा रहा तो नेट फोर्स जीरो हो गया अब भार के आप्जर्वर के रिस्पेक्ट से अगर यह प्राणी उपर जा रहा है तो इसका मतलब फिर पदलता रहेगा आप लोगों को भी कि भई डाउटनेट में क्या-क्या और हो रहा है राइट चलिए सो यह क्या अपरेंट वेट अब चलो नापते हैं ओटू की नजर से अभी जो ओटू है ना यह जो अंदर बैठा हुआ है यह क्या कहेगा यह तो समझ में आगे सर यह इसको जूनते हैं यह कहुझा कि भाई यह जो एमना यह इतना खुश हो रहा है ली रेस्ट पर है है इसके साफ से यह एक्सेल्डरेशन है जी Кưa बोलो grabbing इसके साफ से जो ओटू है इसके साफ से यह राइस्ट पे है है और हमें बडा यह रहा है तो यह लगा पाएगा क्या यह इस फ्रेम में खड़ा हुआ है क्या यह कहेगा अच्छा सर ओ टू यह लग गया ऊपर एन नीचे एम जी लेकिन इसे तो एक्सलरेशन पता ही निये यह उपर भी जा रहा है यह तो यहीं कहेगा सर एनिक को स्टू एम जी इसे हमेशा लगता रहेगा कि वेट कितना है तो वो यह दिखेगा यानि मालो 75 दिख रहा है तो यह देखेगा यह नहीं देखेगा और यह आदमी को इसको यह कहाँ गाएगा नहीं सतर था यह 75 कैसे हो गया इसे लगेगा जादू क्योंकि इसे नहीं पता अक्सलरेट कर रहा है पूरा सिस्टम इसके हिसाब से अंदर काला जो प्राणी है वो रेस्टे है क्योंकि वह भी उसके साथ रेस्ट पर तो यह आदमी कहां खड़ा हुआ है नॉन इनर्शिल फ्रेम में यह कहां कढ़ा हुआ है इनर्शिल फ्रेम में अब समझे क्यों मैं बोल रहा हूं क्यों न्यूटन तुमारे पीछे पड़ा है कि इनर्शल फ्रेम से काम करोगे तो तुम्हारा काम बन जाएगा नहीं करोगे तो तुम्हें लॉज नहीं लगा पाऊगे क्योंकि सारे लॉज डिजाइन हुए थे इनर्शल फ्रेम में तो यहां पे यह अगर आदमी है यह नॉन इनर्शल फ्रेम है क्योंकि यह आदमी खुद कि आपको यूज ही न करा हूँ असल में क्या है कि ऐसे यूज हो जाए लेकिन बहुत बच्चे रहते हैं इसलिए ऐसी वर्मा जो सर है उन्होंने भी क्या किया किया बोल दो बता दो बच्चों को सूड़ो पोर जैसा कुछ होता है तो उन्होंने इसको अपने टाम लेके आए एसी वर्मा में बुक में और तब से ये एकदमी 90 से मतलब हो चुके हैं इस चीज को 20-30 साल तब से ये चीज़ फ्लरिश कर रही है एना ओल ओबर दनेशन तो अच्छी बात है क्योंकि वहां पर बच्चों को समझने में दिक्कत थी तो यार देखिए अब मैं क्या करूंग कि ये नॉन इनर्शल फ्रेम इनर्शल फ्रेम बन जाए क्या करूंगा मैं इस पे सूडो फोर्स लगांगा सूडो फोर्स क्या होता है सूडो फोर्स क्या होता है मतलब अगर आपका कोई भी फ्रेम चल रहा है विदन एक्सलेरेशन ए और उसके अंदर कोई और बॉड़ी ह है जो एम मास्की है तो सूड़ो फोर्स उस पे लगेगा पहली बात तो अपोजिट दिशा में मास ऑफ बॉडी इंटु में एक्सेलरेशन आफ दा फ्रेम ठीक है तो क्या है मास ऑफ बॉडी मुल्टिप्लाइ एक्सेलरेशन आफ दा फ्रेम ठीक है ठीक है बताइए जी दो समझ में आपको कि हम नॉन इनिर्शल फ्रेम में क्यों नहीं काम कर पाते हैं इसको सही वेट नहीं दिखेगा इसको कुछ नहीं दिखेगा ये पता नहीं ये काईगा भूत है ये काईगा भूत है कैसे यार 70 था 75 क्यों दिख रहा है ये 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 ओटू यानी second observer he is standing in a non-inertial frame जिदर हम लॉज नहीं लगा सकते ये ओवन इसने का भी या net force है लेकिन उपर भी जा रही है लिफ्ट तो मैं कहूंगा एक्सेलरेशन से उपर जा रही है तो इसका मास इंटू मैं एम जी लेकिन लिफ्ट भी जो देखो ऊपर जा रही है तो इस पर जो सर्फ सूड़ फोर्स होगा वो कहा लगेगा अपोसेट तो दे मोशन अफ दे लिफ्ट अपोसेट तो दा एक्सेलरेशन अफ दे लिफ्ट सॉरी तो यहां देखिए मास अफ दिस बोडी इंटू मैं अक्सेलरेशन अफ दे फ्रेम तो हम क्या कहेंगे मीचे आ गया अब ओ टू ओ टू इसको सही कह पाएगा एन इद इक्वल्स टू एम जी प्लस म ठीक है यह बताओ यह क्लियर हुआ नहीं हो एक है फ्रेम की अक्सेलरेशन बोलो ओ टू के हिसाब से यह ओवन के हिसाब से था ठीक है बताइए तो सूडो फोर्स का क्या लॉजिक क्या है लॉजिक है सूडो फोर्स असल में एक ऐसे नॉन इनर्शल फ्रेम वाले अब्जर्वर को म्यूटल लॉज सिखाता है एक नॉन इनर्शल फ्रेम में लगाना यानि नॉन इनर्शल फ्रेम को इनर्शल फ्रेम में convert करने का जो टूल है वो है pseudo force क्या होता है pseudo force mass of particular body into my acceleration of the frame opposite दिशा में acceleration के frame के acceleration के माल लेते कि यहाँ पे एक और कोई particle होता जिसका mass होता capital M तो इस पे भी pseudo force लगता क्योंकि मैं इसको inertial बनाना चाहरा हूँ इस frame को तो क्या कहूंगा कि mass into my acceleration of the frame button opposite direction तो जितने भी प्राणी अंदर है accelerated frame के उन सब पे opposite दिशा में एक pseudo force लगेगा और उस frame को आप रोक दो वो रुकेगा क्योंकि आप वो inertial बन गया या फिर उसको आप एक constant velocity से भी चलते हुए देख सकते हैं ये clear है बताए बताओ मैं एक pole generate कर रहा हूँ जल्दी से बता दो देखें तो अब यहाँ देखो यह आदमी का कह रहा है यह सवाल था पिछला यह कुछ की निया कुछ का भी आएगा ठीक है यहाँ देखो जल्दी अब person is standing in an elevator in which situation he finds his weight less than the actual weight तो कैसे situation में होगा कम कम होना चाहिए तो elevator में खड़ाइए अब भाई इसको अपना weight कम तब लगेगा तो नॉर्मल रियक्शन तो उपर लगेगी लगेगी और यही तो हमें नापनी है weight होता है normal reaction याद रखना mg तो जब normal reaction mg की बरापर होता है तो mg weight के देते हैं लेकिन कभी-कभी जाधा भी होता है ठीक है तो यहाँ देखे अब यह पूरा अबहाल लो ए एक्सेलरेशन से नीचे आ रहा है अरे यार तुम्हें तॉमनें जैरी देखा है उसमें देखा है कभी बार की जब ऐसे lift नीच आ रही होती है फिर augie and the cockroaches उसमें वो इस पेस से नीचे lift आ रही होती है बहुत ते जैसे गिर रही होती तो वो ऊपर चुपक जाते हैं यह सच है वो ऊपर चुपक जाते हैं this is true क्या होता है कि एक हम पे ऊपर की तरफ फोर्स लगता अगर कोई lift नीचे गिर रही है ना तो हमें एक तरीके से inertia की वज़े से कहलो ऊपर की तरफ एक inertia रहता है हमारा ठीक है क्योंकि हम तो rest पे थे ना lift ही नीचे गिर रही है हम तो वहीं कड़े हुए थे तो inertia आता है लेकिन लोगों ने इसको क्या बोल दिया इसको यह भी बोल दिया pseudo force तो क्या होगा इस आदमी का mass अगर M है तो MA तो जब lift नीचे आएगी तब इस पर pseudo force उपर लगेगा जब lift नीचे आएगी तो इस पर pseudo force उपर लगेगा तो अब आप pseudo force को एक real force की तरह काम करके चल सकते हो लेकिन आपको clear रहना चाहिए idea की exist नहीं करता हूँ सो अब मैं normal reaction निकालूं तो क्या होगा क्योंकि normal reaction नीचे तब मेरको हलका लगेगा इसी तहना तो elevator move upward na elevator move downward with an constant acceleration could be possible upward with uniform velocity ये तो inertial frame in move downward ना ये भी गलाता है ठीक है good afternoon बेटा आचल और आप आयो लेट this is wrong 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 बारा बजाना है ठीक है clear हुआ है next सवाल पर आते हैं इसको करो इसमे आमे weightlessness मिलेगा देखो क्या कह रहा है ये previous class का सवाल था अभी मैं कुछ generate करूंगा ठीक है a body of mass 2 kg is hung on a spring balance एक ऐसे करके lift है भही और इस पे एक spring balance है और इस पे 2 kg की mass लटक रही है ना vertical lift if the lift descend यानि नीचे आती है with an acceleration equal to the acceleration due to gravity तो भही या बता दो spring में reading कितनी आएगी तो देखो zero आएगी क्यों ये जो mass है ये देखो भाई भाई ऑब्वियस सी बात है इस पे लीचे लग रहा है mg और ये spring force है है ना spring force है मतलब tension माल लो इसे tension लग रही है है यहाँ पे tension is always away from the this तो ये जो spring force है ये जो spring balance वाला force है इसको मैं क्या कहते हैं फिलाल क्योंकि एक तरीके से है तो ये spring की या फिर रसी माल लो एक बार के लिए और ये नीचे जा रहा है तो सुड़ोफोर्स का लगेगा यार मास इंटू में फ्रेम ऑफ एक्सलरेशन यह क्या सुड़ोफोर्स सुड़ोफोर्स हमेशा एक्सलरेशन की अपोजिट लगता है किसकी इस पे एक Tension लगेगा राइट वही टेंशन इस पे लग़ा तो यह जो टेंशन होगा यहीं तो न आ पाज आएगा इसमें तो क्या आएगा टेंशन टी प्लस M.G. कुष्ट आना है daily ठीक है अभी आप लोग जल्दी नहीं आई तो मैंने नहीं बताया how to study physics अभी देखेंगे यहां देखो और इससे पहले मैंने बताया है pseudo force क्या होता है pseudo force is always act in non-inertial frame यानि जो acceleration से चलते हैं जिन पर कोई constant या variable acceleration होती है और जब हम लगाते हैं क्यों लगाते हैं कि यार अब मैं अगर non-inertial frame में खड़े होके loss of motion लगा रहा हूं तो मुझे बड़ी दिक्कत है मुझे नहीं समझ में आएगा कि यह चल भी रहे तो इस वज़े से मैं एक pseudo force लगाता हूं हम लेशा acceleration के opposite लगता है mass of body into acceleration frame की multiply कर देते हैं लिफ्ट की खिड़की की गाड़ी की जो भी जहां से observer देख रहा है ठीक है यह दो सवाल थे हमने जो last class में आपके लिए quiz generate करने जा रहा हूं तो quiz का पहला सवाल आप लोगों के सामने अभी आ रहा है बिलकुल अभी अभी दे क्या है सवाल a coin is dropped in a lift ये कल भी था class में लेकिन कल जल्दी जल्दी में देखा था ना तो जल्दी जल्दी में बहुत ही जल्दी में हमेशा यह हो तो जल्दी हो गया यह जो समझ मैं कर दिया ना देख रहे है तो कल की यह मैं को दुबारा डिसकस कराना है तो यहां कल जो हमने assumption ली थी वो यह ली थी कि accelerate हो चुका है और एक acceleration चली रहा था और हमने एक instantaneous velocity के basis पे T2 is greater than T1 कहा था जो की वो भी सही था लेकिन यहां पे हमें मान के चलना है कि lift just start हुई है अभी velocity वगरा छोड़ो उसी वक्त पर उस आदमी ने वहां से drop कर दिया तो उस वक्त प tension in the cable is 1000 kg elevator is 1000 kg weight मतलब यार उसी के अंदर ही elevator यान लिफ्ट के अंदर ही 1000 kg का आदमी खड़ा हुआ है मतलब लोग खड़े हुए काफी सारे और इस से जो लिफ्ट से जो रसी बंदी रहती है वो भी maximum 1000 newton ही झेल सकती है तो बताएए है ना यह 1000 kg weight की बात कर रहा है kg weight मतलब इ elevator is accelerating upward या फिर accelerating downward may be at rest or accelerating या फिर may be at rest or in uniform motion बताएए बटाबर से करिये ना नेक्स सवाल कुस्टू का question number one the apparent weight of a body when it is traveling upward with an acceleration this and mass is this तो विल भी वर्ट बताएए बटाबर से या अभी अभी तो कराया है स्प्यॉल जी की value ले लेना 9.8 क्योंकि यहां पे सारी ही चीज़े कहीं न कहीं दिख रहा है कि शायद 9.8 लेके आई हूं नहीं तो 10 ले लेना जो भी अंसर करीब आएगा वो आपका final answer होगा कर रहे हो आप लोग कर रहे हो बताएए भाई मुझे चाहिए कि मोहित सुरेश और मोहिनी और संध्या और जो बच्चे हैं जो अभी क्लास में बैठे हुए हैं बारा बजया जाय करें ठीक है देखें आगे देखें चली नेक्स लास्ट कुश्चिन एक आदमी का टाइम पीरिड एक पेंडूलम का प्रश्चेशनरी लिफ्ट में आप और फिर उसके बाद एक्सलेरेटेड लिफ्ट में आप लिया स्टेशनरी में ना पा कुछ टी और एक्सलेरेटेड वे नापेगा एक्सलेरेशन ऑफ जी वाइफोर जब वो चल रहा था ऊपर तो निउट टाइम पीरिड क्या होगा मत टू पाई अडरोट एल भाई जी लेंट ऑफ पैंडूलम अपॉन में जी तो समझ रहे हो ना यहां पर चेंज आएगा क्योंकि एक्सलेरेशन यह एक्सलेरेशन उपर भी कर रहा है और जी भी लग रहा है हो गया है चलिए यह तो खैर आप लोगों के लिए हुमब क्या आपको मिल जाएगा अगर आपको स्लाइड मिलती है नहीं तो हम कल की क्लास में डिसकस करेंगे यह भी बहुत अच्छा सवाल है यह तो यह यहां यहां तो यह यहां यहां पर यहां पर यहां पर यह तो नीचे लगेगा और साथ के साथ क्योंकि लिफ्ट जा रही है उपर तो इस पर प्सूड़ भी लग जाएगा कितना मास ऑफ बॉड़ी इंटू में अक्सेलरेशन ऑफ दा फ्रेम अक्सेलरेशन ऑफ दा फ्रेम कितनी दियुए है जी बाइफॉर इन अबवर डिरेक्शन क्लियर है तो यानि नेट अगर मैं बात करूं इसकी यहां पर जी इफेक्टिव लिखते हैं तो जो नेट कोई भी दिक्कत क्यासी भी नहीं है सॉल्व कर दो इसे टू पाई फूर प्लस वन फाइव तो या गया फाइव एल बाई ओ फॉर एल बाई फाइव जी ठीक है या गया टाइम पिरेट तो क्या बूच रहे बता दो ओर इजनल टाइम पिरेट के हिसाब से कितना होगा तो क टू पाई अंडरूट एल बाई जी को मैं बाहर निकाल लेता हूं और मल्टीबलाई में यह रहे ना फोर फाइट तो यह हो गया रूट यह आगया टू बाई रूट फाइव इसको मैंने साइड में रख लिया तो आपको पता अंसर क्या हो गया अब तक पता ही चल चुका रूट टू बाई वर टू बाई रूट फाइव यह बड़ा आज से आपकी सारी क्लासिस का टाइम टेबल चेंज हुआ है अज यह देखलो ना फिर से अरे यह दिया हुआ था ओरिजिनल टाइम क्या है टू पाई अंडर रूट एल बाई जी जी इफ्रेक्टिव लेते हैं तो जब लिफ्ट भूई हुई थी तू इसके अंडर A0 था तो इसपे सिर्फ एक mg लग रहा था तो जी इफ्रेक्टिव किसके बराबर था mg के बराबर था बदब g के बराबर ही था लेकिन जब यह lift चल रही है उस समय पे क्या होगा जब यह lift चल रही है चल रही है जब यह lift चल रही है एक acceleration से तो इसके उपर लगेगा एक तो mg तो लगेगा लगेगा साथ के साथ एक of force भी लगेगा mass of this into my acceleration of the frame जो दिया हुआ है g by 4 तो मैं नया time period निकाल हूंगा तो वो होगा 2 pi under root l by g plus g by 4 नीचे की तरह फे जी फैक्टिव इतना आ गया तो t-डेश आ गया 2 pi under root 4 l by 5 g और ये equation 2 है ये 1 है g फैक्टिव यहां पर g के बराबर है डिवाइड गर दो तो आजाएगा t by t dash is equals to what बोलो ये आजाएगा 1 upon under root 4 by 5 यानि t dash अगर निकाल हूं तो वो हो जाएगा under root 4 by 5 into me t यानि 2 by root 5 into me t कोई दिकत कैसे भी दूबी दा या जाएगा a is the correct answer अब क्लियर है अब क्लियर है अब क्लियर है अभी आप कह रहे है नहीं समझ भाए है नहीं वेरी गूल बिटा सूरेश समझ में आ गया now इस सवाल पर आते हैं apparent weight of the body apparent weight of the body when it is traveling upward with an acceleration 2 will be भाई अब तो तुम्हें प्रो हो जाना चाहिए इसमें कि यह जो सर बॉड़ी है इस पर नीचे तो mg लगेगा लगेगा वो आर्थ के ma या फिर mg प्लस a या फिर mass कितना है 10 और gb में 10 ले रहा हूं और इसको 2 ले लेता हूं है ना बोलो तो कितना आजाएगा यह 12 120 120 अगर मैं 9.8 लेता तो 180 आजाता हूं डीज़ा करेक्ट अंसर ठीक है मतलब 120 न्यूटन जो की का लगबग 180 न्यूटन के करीब है ठीक है किसी का इसका 140 हा रहा पता नहीं कैसे बता हुए एक्सेलरेशन 4 नहीं दियो ही है एक्सेलरेशन 2 है है ना तो जब भी लिफ्ट उपर जाएगी हमें भारी महसूस होगा देखा ना या टॉम एंड जैरी में टॉम एक दब लिफ्ट से चुपक जाता है अगर लिफ्ट बहुत तेज उपर जा रही हो तो वह सूड़ो फोर् इसका वेट है हजार और रसी भी खीश सकती है हजार वेट कहलो तो इन्टु में जी इन्टु में जी कहलो ठीक है तो अब आदमी जब लिफ्ट रेस्ट पे थी तब इसने एक सिक्का छोड़ा था है ना तो इनीशल विलॉस्टी जीरो थी तो यह जब सिक्का आ रहा था उस पे जी की स्पीड से आया तो नीचे आने में इसने टाइम लिया टीवन वहीं पे एक सेम लिफ्ट कहां जारी थी अप विद कॉंस्टन एक्सलरेशन ए तो अब यहां पर जो आदमी था उसने है ना और हाइट भी सेम ही है एच तो यहां पर जो टाइम आ रहा था टीवन वह आप क्या का होगे सर्ट वह हम यहां से निकाल सकते हैं ना कि सर यह हाइट एच ले ले लेता हूं तो सर हाइट एच इस इकोल स्टी यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वेर यानी इनिशल फिलाश्टी है जीरो तो सर यह जाएगा हाफ ए टी स्क्वेर तो सर टीवन हो गया अंडर रूट टू एच बाए जी यह माइनस माइनस भी लगाना चाहूं नों लगा लेना असाइन पर देखूं तो यहां पर क्या आना चाहिए टाइम पीरेड अंडर रूट टू हाइट तो वही है लेकिन सर जी बदल गया जी एफेक्टिव चेंज हो गया अब इस पर सूड़ फोर्स लगेगा पीछे की तरफ भी जब आदमी था तभी की बात कर रहा हूं जैसी छोड़ है में तो यह ओगा जी प्लस ए तो देख रहे हो जो टी टू है वो कम होगा टीवन से यह है कहने का ताथ पर अरे देखो ना इसका डिनोमेटर बढ़ गया सुड़ फोर्स की वाज़े से और इसका डिनोमेटर तो वही है तो इस वाई से यह कम हो जाएगा यह बढ़ जाए अब देखें अब यहां देखो यह सब तुमने देखी लिए यह भी देख लिए सारी चीज़ देख लिए सारे सवाल देख लिए अब एच चीज आती है हाव तु स्टुडि फिदिक्स यार देखो फिदिक्स का कोई भी कोशिन सॉल्विंग आप कर रहे हो तो रिमेंबर चल रही है तो सबसे पहले आपको डाइग्रम बनाना है साफ साफ एकदम सोच के यह क्या करेगा यह आपकी इमेजिनेशन को इंक्रीज करेगा तो कोई भी सवाल अगर आप डाइग्रम के बिना कर रहे हैं मतलब समझ जाओ रटके बैठे हुए हो तो नहीं होगा काम ठीक ह है और उसके बाद साथ के साथ सवाल को पढ़ना है अच्छे से तो यह तो जीरो स्टैप हो गया इंग्लिश अंग्रेजी समझ नहीं है सवाल की सवाल की समझो ना यह मैं सेल्फ स्टैटी का तरीका बता रहा हूं और यह आज में तुम मास्टर नहीं कर लोगे इसको करने में तुम्हें दो या तीन या चार दिन लगेंगे लेकिन तब स्मूध हो जाएगा मामला फिर उसके बाद कॉंसेप्ट का आइडेंटिफिकेश सब्सक्राइब करना तो यू विल गेट बैनिफिट है ना कॉंसेप्ट इडेंटिफिकेशन मतलब गिवन क्या है निकालना क्या है यह सारी चीदे और यह आप करते भी आ रहे हो आडी शर्मा के जमाने ते है ना और फिर कॉंसेप्ट को एपलाई करना आना चाहिए तो मैक तो मैकसिमम जंता को कहां पे दिक्कत आती है पहली बात तो 99% को जंता को दिक्कत आती है यहां पे 99% उसके बाद चलो यह तो तुम सोच ही लोगी कि लगेगा क्या दिया क्या है पूछा क्या है बताए क्या concept apply कर भी देते हैं एक बार के लिए application में तो मतलब दिक्कत आती ह जाती है फिर उसकी बाद तो चलो करी लेते हो तो हमेशा याद रखो जब भी आप सवाल को कर रहे हो तो आपको पता हो नहीं चाहिए अच्छा मैंने स्टेप बन कर लिया मैंने स्टेप टू कर लिया मुझे यह नहीं पता चल रहा कि concept कौन सा लगेगा यहां दिक्कत है उस स अपलाई तो example देखो अगर नहीं होता है apply तो क्या देखने है examples देखो उसी से related see examples तो आपको apply करना आ जाएगा और उसके बाद यह तो यार आपकी मतलब यह तो आपका जनम से जो समझ है मैंस को solve करने की बोलेगी तो भई समझ जाओ physics को पढ़ने का यही तरीका है diagram सवाल से पता लगाओ क्या है क्या नहीं है क्या अंग्रेजी है उसकी सेकंड चीज है हमें diagram प्रॉपरली होना चीज जिससे imagination बढ़ेगी cartoon देखो थोड़ा बहुत और उसके साथ concept identification करो कि यार लगेगा क्या दिया क्या है निकालना क्या है और मैं क्या लगा सकता हूं कि ऐसा तो नहीं है कि मैं formula लगा रहा हूं किसी और result वाला किसी और condition वाला और यहां पे condition अलग है जब ऐसी चीज़े होती है तो try to see the theory and examples अगर आपको apply नहीं करना आपको समझ में आगा कि हाँ लगेगा इसमें pseudo force का concept इसमें लगेगा apparent weight का concept लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं pseudo force लगाऊं कैसे तो उसके लिए आपको क्या करने सवाल करने and then after you have to do the maths चली तो यार अब मिलते कल की class में same time 12 बजे मैं आप सभी को बत प्रोग्राम of doubtnut इसमें आपका सारा content से लेके test series से लेके सारे questions everything is actually research तो अब इसमें क्या है कि एक तरीकी से term 1 का हम आपको revision provide करेंगे 11th class का term 2 का हम आपको क्या provide करेंगे term 2 का syllabus complete कराएंगे and then after then you will be having a 12th full course with your same teachers तो यार यह सारी चीज़े अगर आपको चाही है तो आप interested in VIP course आप पर counselor को आजाएगा and वहाँ पर आप क्या कर सकते है counselor को आने के बाद आप उन से पूछिए जो भी सवाल पूछने है fees इनरे सकते हो चलिए तो अगरा interested है तो डाल दीजेगा मैं एक poll generate कर रहा हूं and then मिलेंगे हम next class में कल with a different and new and more understandable topic ठीक है तो जो जो interested बेर डाल दो call आएगा आप उनसे call पर बात करना call में कोई problem नहीं है ठीक है चलिए मिलते गर दिलन टेकर एंड गुल बै थेंक्यू